नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम पढ़ेंगे लेथ के इम्पोर्टेंट नोट्स। तो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट इसका है, इंजन या सेंट्रल लेथ का प्रयोग प्रायः किया जाता है, यानी कि सबसे अधिक यूज जो होता है सभी लेथ मशीनों में वो सेंट्रल लेथ का होता है या फिर इंजन लेथ। दूसरा पॉइंट है, हल्के पार्ट्स के मास प्रोडक्शन के लिए जो है हम कैपेस्टन लेथ का यूज़ करते हैं। अगर मास प्रोडक्शन हमें करना है तो हम कैपेस्टन लेथ का यूज़ करते हैं। हैवी ड्यूटी पार्ट्स के मास प्रोडक्शन के लिए टरेट लेथ का यूज़ करते हैं, यानी कि अगर हल्के पार्ट का प्रोडक्शन करना हो तो कैपेस्टन लेथ और भारी पार्ट का यूज़ करना हो तो फिर टरेट लेथ। चौथा पॉइंट है, बैक गियर मैकेनिज्म, यानी कि बैक गियर सिस्टम का प्रयोग जो है करने से जो है लेथ स्पिंडल की स्पीड कम की जा सकती है। पांचवा पॉइंट है, लेथ पर लंबे जॉब को आश्रय देने के लिए स्टेडी का प्रयोग करते हैं। छठा, लेथ टूल को बिल्कुल जॉब के सेंटर की ऊंचाई तक सेट करना चाहिए। दोस्तों अगर सेंटर से ऊपर या नीचे सेट करेंगे तो हमारा जो है जॉब सही से नहीं बनेगा, फिनिशिंग नहीं आएगी। सातवां पॉइंट है, टंगस्टन कार्बाइड टूल पर प्रायः निगेटिव रैक एंगल दिया जाता है। आठवां पॉइंट है, लेथ डॉग का प्रयोग तब करते हैं जब जॉब को सेंटरों के मध्य टर्निंग करनी है। नौवां पॉइंट है, ट्रिपेनिंग एक सर्कुलर कटिंग ऑपरेशन है जिसमें ट्रिपेनिंग टूल की सहायता से करते हैं। दसवां पॉइंट, सेट ओवर विधि से टेपर टर्निंग करते समय जॉब को बांधते समय बॉल सेंटर का यूज़ करते हैं। जो बॉल सेंटर है वो सेट ओवर मेथड में यूज़ किया जाता है। ग्यारहवां पॉइंट है, कंपाउंड रेस्ट विधि से यूनिफॉर्म स्टीप टेपर का काटा जाता है। बारहवां पॉइंट है इसका, कास्टिंग या फोर्जिंग किए हुए पार्ट जिनको लेथ चकों या सेंटरों के मध्य बांधना असंभव है उनको हम किसे बांधते हैं, फेस प्लेट पे। यानी कि जो ऐसे पार्ट जो कास्टिंग या फोर्जिंग किए हुए होते हैं उनको हम फेस प्लेट पे बांधते हैं। तेरहवां पॉइंट है, फिक्स्ड स्टेडी को लेथ के बेड पर बांधते हैं और जबकि ट्रैवलिंग स्टेडी को कैरेज के साथ फिक्स करते हैं। चौदह पॉइंट है, एक जो है 127 दांतों की स्पेशल गियर का प्रयोग करके जो हमारी ब्रिटिश लेथ मशीन है उस पर हम मीट्रिक पिच की चूड़ियाँ काट सकते हैं। यानी कि हमारे पास ब्रिटिश लेथ मशीन है उस पर हम 127 दांतों की स्पेशल गियर यूज़ कर लेते हैं और उस पर हम मीट्रिक चूड़ियाँ काट सकते हैं। पंद्रहवां, अच्छी फिनिश लाने के लिए लेथ की स्पीड को बढ़ा दिया जाता है और फीड को कम कर देते हैं, यानी कि फिनिश अच्छी लानी है तो स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए और फीड कम होनी चाहिए। सोलह पॉइंट है, टूल मेकर बटनों का प्रयोग तब करते हैं जब सही लोकेशन में विभिन्न स्थानों पर बोरिंग करनी हो।
अगला पॉइंट है दोस्तों, सत्रहवां पॉइंट है, जब जॉब को सेंटरों के मध्य फेसिंग करनी हो तो स्टैंडर्ड डेड सेंटर की अपेक्षा हाफ सेंटर का प्रयोग किया जाता है, ज़्यादा अच्छा रहता है ये। अठारहवां पॉइंट है, थ्री जा चक की अपेक्षा जो है फोर जा चक में जॉब को है अधिक शुद्धता में बाँध सकते हैं, यानी कि हमें कह सकते हैं कि थ्री चक की अपेक्षा फोर जा चक जो है अधिक शुद्धता से बांधा जा सकता है। उन्नीसवां पॉइंट है, लेथ टूल पर रैक एंगल देने के निम्नलिखित रीजन होते हैं। पहला जो है इससे प्रभावित जो है सीयरिंग एक्शन बढ़ता है और दूसरा है इससे चिप्स जो है कर्ल यानी घुमावदार होकर बाहर निकलते हैं। बीसवां पॉइंट है, यदि स्टेडी पैड अधिक टाइट होंगे, टाइट होंगे दोस्तों तो मध्य जॉब से अंडर साइज हो, तो जॉब जो है मध्य से अंडर साइज हो जाएगा, और यदि अधिक ढीले होंगे तो जॉब जो है मध्य से ओवर साइज हो जाता है। इसीलिए इन्हें पर्याप्त टाइट रखना चाहिए, टाइट मतलब कसे हुए स्टेडी पैड होते हैं। इक्कीसवां पॉइंट है, लेथ सेंटर लेथ पर सेंटरों के मध्य प्लेन टर्निंग करते समय टेलीस्टॉक ऑफसेट होने के कारण जो है काम जो है यानी वर्क पीस हमारा जो है वो टेपर बनता है। अगला पॉइंट दोस्तों है बाईसवां, कटिंग फोर्सों को सहन करने और गाइड वे की परिशुद्धता बनाए रखने के लिए लेथ के बेड पर कई रिब्स बने होते हैं, रिब। तेईसवां पॉइंट है, लेथ टूल के टॉप फेस पर कटिंग एज के नज़दीक ग्रूव या चिप बेकर बनाने से चिप, चिप्स जो हमारी होती हैं उनको हम तोड़ सकते हैं। चौबीसवां पॉइंट है, मैग्नीशियम की उच्च परसेंटेज वाली एलॉय की टर्निंग करते समय कूलेंट के रूप में पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। पच्चीसवां पॉइंट है, जॉब की टर्निंग करते समय कार्बाइड टूल के द्वारा कुछ दूर चलने के बाद यदि कूलेंट की सप्लाई दी जाती है तो टूल के कटिंग एज पर फाइन क्रैक डेवलप हो जाएँगे और अचानक श्रिंकेज भी आ सकती है, यानी कि कह सकते हो कि बीच में हमें कूलेंट नहीं देना चाहिए। छब्बीसवां पॉइंट है, लेथ के कटिंग टूल पर यदि क्लियरेंस एंगल बनाया जाता है तो जॉब के संपर्क में आने के बाद कटिंग एज जो है रगड़ खाने से बच जाता है। सत्ताईसवां पॉइंट है, यदि लेथ के कटिंग टूल को बिल्कुल सही सेंटर हाइट पर सेट ना किया जाए तो फेसिंग करते समय जॉब के जो फेस पर एक पिप छूट जाती है, दोस्तों उसे हम छूटते उसे पिप बोलते हैं। अट्ठाईसवां पॉइंट है, हार्ड धातु की टर्निंग करते समय निगेटिव रैक एंगल को कार्बाइड टिप टूल यूज़ किया जाता है, यानी कि जब हमें अगर कठोर धातु की टर्निंग करनी है तो रैक एंगल हमारा कैसा होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए।
अगला उनतीसवां पॉइंट है, स्टैंडर्ड सॉलिड प्लेन मैंड्रल का जो टेपर होता है वो वन रेशियो टू थाउजेंड होता है, यानी कि जो हमारा प्लेन मैंड्रल होता है तो एक अनुपात दो हज़ार के अनुपात में टेपर बनाया जाता है वो। तीसवां पॉइंट है, चिप्स के आसान बहाव के लिए लेथ टूल की ज्यामिति में पॉजिटिव और साइड रैक एंगल दिए होते हैं। इकतीसवां पॉइंट है, प्लेन टर्निंग करते समय टॉप रैक एंगल जो होता है हमारा वो चिप फॉर्मेशन को कंट्रोल करता है। तो चिप फॉर्मेशन कौन कंट्रोल कंट्रोल करता है, वो होता है टॉप रैक एंगल। दोस्तों हमारा कैसा लगा वीडियो? वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।